आप देखिए तेलंगाना की सरकार में जिन डिपार्ट्मेंट्स में पैसा बनता है सारे के सारे डिपार्ट्मेंट एक परिवार के हाथ में आप सब जानते हो तेलंगाना में पैसा कौनसे डिपार्ट्मेंट में बनता है सबसे बड़ी चोरी कहा होती है आप जानते हो सबसे बड़ी सबसे बड़ी चोरी शराप में होती है एक को चोरी अंटे दो पिड़ी लिख कर लो उत दी जमीन में होती है बूमी पाइन आउत दी और रेत में होती है इसका में दगुणा दो पिड़ी जरुत दी और यह सारे के सारे पियारेस के चीफ मिनिस्टर ने अपने रिष्टेदारों वो दे रखे हैं इवन्नी कोड लिक्कर गानी भूमी गानी इसका दंदाल कानी बी आरेस मुख्य मेंतिर कुटम्ब सब्विरा चेत लो उन्ना आई मगर इन डिपार्टमंट से भी उनकी भूख पूरी नहीं होई कानी इस श्याकल उन्च कोड वार चेत लो ने उन्ना आई और पैसा लूटने की जरूरत थी कलेश्वरम प्रोजेक्ट में एक लाख करोड रुपए आपका उठाके ले गए काले श्युरम प्रोजेक्ट लो दाजबो का लक्ष कोट लपए ना दो पीड़ जेटन को सुप्राइटन जिया श्यार चेस श्यारू और वहां के वहां के बराज के जो खंबे हैं वो सारे के सारे गिर रहे हैं आपके बराज अन्ली कोड़ा हो खुली पहता हो नाई के सियार जी को जाकर वहां पर सुनाई नहीं दे रहा हैं यह वहां दे यह पट्लागर यह अंदर मंदू राउच कादा सावनिट माइक्स आद इस साइड से वहां पर के सियार जी को इंस्पेक्शन करना चाहिए अकड़ा कूली पॉत्र ने ट्वेटी बैरे इस देगरा इराश्ट्र मुक्य में दिर के सियार इंस्पेक्शन जी है अल्च ने टूट आउसर हुंदी हालत यह है कि त्यलंगाना पर इतना करजा है कि दो हजार चालिस तक सारे के सारे परिवार 31,500 रुपे देंगे डंता कोड़ा 31,500 रुपायलो अंदरी पैना अपगा पेटे सुन्नारू आए पोलेजलो वाल अंदरनी ट्रानी हांडी वदलाणी वालन adult वालेज़न वालन वल्ली toaster I get to the case Thank you पूच्छों ने धन्मीदों पूच्छों ना अंदर इटलो राणी मत्तमी राणी ए इदुगूड दीश्कों नीट्राने आताल्लु धियांदी पुलिस होलो ए अवि धियांदी वाल अंदर राने ये इटलो पुदक बाणि वत्तमा अंता मुंदुक राणि अदु कोड़ दियांटि अब बंडी दियांटि अंदर मुंदुक राणि तो देखियें अब बार्केटल दियांटि सेकल जब कुपला मुंदुक बंडि इट्राणि एता अंदर मुंदुक राणि मुंदुक राणि अंदर मुंदुक राणि तो देखियें अब देखियें बात समझे अब ये है प्रजाला सरकार जनता को सुनाई नहीं दे रहा था तो सारी की सारी चेन हटा दी यहां आ गए आप चोड़ेंडे इदी प्रजाला सरकार अंटे मुंदुक राणि अब भया दोराला सरकार में आपके चीफ मिनिस्टर ऐसे नहीं कर सकते जनता चीफ मिनिस्टर के इतना पास आ जाई उनको भागना पड़ जाएगा जनता की चीफ मिनिस्टर उनके रेकड़ उनके रानिस्टर हूँ तो इतना पैसा आपसे लूटा इंफ्रस्ट्रक्चर प्रोजेक्स में लूटा और सबसे बड़ी लूट धारेनी पोर्टल में इंता दोपिड जारिकिन नंटे सबसे बड़ी लूट धारेनी पोर्टल में कहा कंप्यूटराइजेशन करना है और उसके बहाने तेलेंगाना के 20 लाग गरीब लोगों की समीन लेली यकड़ कंप्यूटराइशन जैसे तेलेंगाना लोन नटेट पेज़ अला भूम अन्निटी कोड़ा दिन द्वारा दो पिड़ी से रिकिंदी तो कॉंग्रेस पार्टी ने मन बना लिया है कि जितना पैसा आपके चीफ मिनिस्टर ने आपसे चोरी किया है उतना पैसा हम आपके बैंक अकाउंट में डाल के दिखाएंगे खाँ खांगरे प्रबत्व रागा लें ये मुक्यमेंद्र मी जे बुलन चेंता दो पिड़ी जे चड़ो प्रजाला सरकार आपका पैसा आपको कैसे देगी सबसे पहले महलक्ष्मी स्कीम जो हमारी महिलाएं हैं वो त्यलेंगाना के भविष्ट की देखबाल करती है हमारे बच्चों की देखबाल करती है और गरीब महिलाएं दुगना काम करती है दिन भर मजदूरी करती हैं और अपने बच्चों की देखबाल करती है तो सबसे पहला कदम त्यलेंगाना की हर महिला के बैंक अकाउंट में दो हजार पांच सो रुपे प्रती बहीना मोदी जी के सरकार में गैस सिलिंडर हजार रुपे का मिलता है मोदी गवर्नमेंट लो गैस सिलिंडर वही रुपे लो दरुता होंगे उसका पैसा बड़े बड़े उध्योग पत्यों को जाता है हमारी सरकार आएगी तो तेलेंगाना के महिलाओं को गैस सिलिंडर पांच सो रुपे में मिलेगा मारा प्रभुत्तो रागा ने तेलेंगाना महिला अंदर की गैस सिलिंडर आईदू वंदल के इस्तामों और देखिए आज हम बस से बाशन दे रहे हैं बस के उपर खड़े होके बाशन दे रहे हैं हमारी सरकार आएगी तो पूरे तेलेंगाना में तेलेंगाना की सरकार की बसेज में हमारी माताएं और बहन एक रुपिया नहीं देंगी मा प्रभुत्तो रागा ने मान तल्लूलों सोधरी मनल की इबस लों वक्क रूपाई गोड़े वकोड़ना उच्चत प्रयाणम जरूत देखिए महीने का 2500 रुपए सीधा बैंक अकाउंट में फ्रत्ति नहला रिंडवेल 1100 रुपए लो नेर का ओल बैंक अकाउंट लों कुस्ता ही 500 500 रुपए गैस सिलिंडर में बचेंगे और महीने के कम से कम 500 या 1000 रुपए बस में बचेंगे तो महीने की हर महिला को 4,000 रुपए की बच्चत होगी इंद्राम्मा इंद्राम्मा इंद्लू स्कीम में इंद्राम्मा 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 इंद्र आपने पूरी जिन्दगी तेलंगाना के लिए रामेश्व रम्मा जैसे तेलंगाना में लाकों महिल आए हैं जो भुजूर्ग हैं आपने पूरी जिन्दगी तेलंगाना के लिए रामेश्व रम्मा जैसे तेलंगाना को बनाने में इन्होंने मेहनत करी हैं अपना कून पसीना दिया है आज इनको दोजार रुपे पेंशन मिलता है महिने का दोजार रुपे सरकार आने के बाद इनको महिने का चार अजार रुपे मिलेगा कांगिराई प्रवत्तो रागा ने मीलाटी तलुल कोसम नालुग व्यल रुपे लो प्रति नेला प्रेंशन अस्तुन दे और 200 यूनिट हर महिने बिजली के मुफ्त में मिलेंगे प्रति नेला रेंड़ वंदला यूनिट लो करंटो उचितंगा इस्तामों अब देखे एक और नारा चला है एक और नारा चला है इंकों के विदार हम नरस ता होंदे अब बहुत सारे लोग बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई- आपके infrastructure के project का दरीनी प्रोटल का जो पैसा है उसका हिसाब भी तो लेना है उनको ये भी तो समझाना पड़ेगा कि उन्होंने आपके पैसे के साथ क्या किया मैंने आपको अभी तेलंगाना गी बात की अब मैं थोड़ा आपको देश के बारे में कहना चाहता हूँ कुछ महीने पहले मैंने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी भारत जोड़ो यात्रा का मतलब मैं आपको एक लाइन में समझाना चाहता हूँ ये देश और प्रदेश नफरत के प्रदेश और देश नहीं है ये मोहबत का देश है मोहबत का प्रदेश है ये देश मों ये राष्ट्र मों विद्वेश अलकिस्तान अवन नट्वट इतका दो प्रेमिंचे 20 देश मों राष्ट्र में दी नरेंद्र मोडी और RSS पूरे देश में नफरत फिला रहे हैं नरेंद्र मोडी मारी RSS वोड़ो यी देश वोड़ो ध्वेशान नी पेंचुतों नारू तो हमारी यात्रा में हमारा मेसेज एक लाइन का मेसेज था ना यात लो ना संधेश मुत वोक्का लाई लोने संधेश भी चानू नफरत के बाजार में हम मोहबद की दुकान कोलने जा रहे हैं अब सवाल उठता है कि बीजेपी नफरत क्यू फेलाती है इस नफरत से बीजेपी को क्यू फाइदा होता है ये मैं आपको आज बताना चाह रहा हूँ बाईयो और बहनो यहाँ पे बहुत सारे पिछड़े समाज के लोग खड़े हैं जिसको हम OBC कहते हैं यहाँ पे दलित समाज के लोग हैं मगर देश में जादा से जादा अबादी दलित आदिवासी पिछड़े माइनोरिटीज की है मैं आपको उधारन के तौर दिखा देता हूँ यहाँ पे OBC वर्ग के कितने लोग है हाथ उठागे दिखाओ यह देखो आदे हिंदुस्तान ने हाथ उठा दिया यह देखो तो इस देश में कम से कम पचास परसेंट OBC वर्ग है यह देश हम लोग तक को लो तक को यहाँ वैस्या तबंदी बलहेन वर्गाला समन्दी तिने 28 OBC लो ना रूँ और यह जो लोग है यह इस देश को चलाते हैं रीड की हटी हैं अब सवाल यह है कि इन लोगों की हिंदुस्तान को चलाने में कितनी भागिदारी है और यह सवाल है कि इस देश में किसकी कितनी अबादी है अगर मैं आपसे आज पूछू कि भाईया इस देश में OBC कितने है कितने आदिवासी हैं कितने दलेत हैं कोई जवाब नहीं दे सकता बाईयों और बैनों कुछ दिन पहले मैंने पार्लमेंट में भाषन किया और मैंने वहाँ दो आकड़े रखे जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं हिंदुस्तान की सरकार को MP राजसभा लोगसभा के MP नहीं चलाते बारत की सरकार को 90 अपसर चलाते हैं 90 IAS के ओफिसर चलाते हैं यह नपे लोग हिंदुस्तान के बजेट को बाठते हैं यह देशे बजेट ले पच्च उतारो यह निर्ने लेते हैं कि डिफेंस के लिए कितना पैसा जाएगा मन्रेगा में कितना जाएगा इंफ्रस्ट्रक्चर में कितना जाएगा शिक्षा में कितना जाएगा अधिकार ले रक्ष रनंगान कें तर बावाली एनरी यस केंत नरेंद्र मोडी और केसियार अपने MLA's और MP's की बात नहीं सुन्ते अफसरों की बात सुन्ते है तेलेंगाना को भी ऐसे ही चुने हुए अपसर चलाते हैं तो भाई और बेहनों सवाल उठता है कि इन अपसरों में से नपे अपसरों में से जो हिंदुस्तान को चलाते हैं सवाल ये है क्या इस देश को चलाने में दलितों आदिवासियों पिछडों और माइनोरिटीज की भागिदारी है हां या ना ये सवाल है भाई और बेहनों ौपे अपसरों में से सिरफ तीन अपसर OBC वर्क के है और बजेट का सिर्फ 5% निनने ये अपसर लेते है मतलब हिंदुस्तान की सरकार में OBC की कोई भागिदारी नहीं है इसलिए मैं हर भाषन में कहता हूं कि OBC सेंसस कास सेंसस की ज़रूरत है हम जानना चाहते हैं कि इस देश में कितने दलित कितने आदिवासी कितने OBC कितने माइनोरिटी है बीजेपी OBC वर को शक्ती नहीं देना चाहती है बीजेपी भारती जन्तापाटी OBC की शक्ती नहीं देना चाहती है इसलिए ये लोग कास सेंसस नहीं करना चाहरे है इसलिए हमने कहा है कि जैसे ही हमारी सरकार त्यलेंगाने में आएगी हमारा पहला कदम कास सेंसस होगा त्यलेंगाना में जैसे ही सराराँ राइगी यहां मोःआगी संसस चुरू करेंगे और जैसे ही दिली में सरगाराइगी पूरे हंदुस्तां में हम कास सेंसस लगा देंगे और जो भागीदारी OBC कोई होनी चाहिए वो हम पूरी करके आपको दिलवा देंगे बाईयों और बेहनों BJP इसलिए नफरत फैलाती है क्योंकि वो यह नहीं चाहती कि आप अपनी सची आबादी के बारे में जान जाओ आंदि के बाईयों BJP वालू कावालने द्वेशानी रत्त गुट्टू यह वास्त वाली बाईटी रानी कुणना दास्ता वर्ला रोहू क्योंकि वो नहीं चाहते कि आपको अपनी सची शक्ति पता लग जाएं हम आपको आपकी सची शक्ति के बारे में दिखा देंगे वो पहला कदम होगा बाईयो और बहनो आकरी बाद बीजेपी बी आरेस और एम आएम एक हैं ये तिनों मिलकर एक साथ काम कर रहे हैं मैं बीजेपी आरेस से लड़ता हूँ मैं बीजेपी गुरूँची बीआरेस गुरूँची चपदल सकुर नानू मेरे उपर नरेंद्र मोदी किस सरकार ने 24 केस लगाएं बीजेपी सरकार नरेंद्र मोडी गारू ना वेदा ये रवय नालू केस लूबे टेरू मेरी लोकसवाव की मेंबर्शिप रद कर दी मेरा घर उठाके ले गए सरकारी घर था इन्होंने घर लिया मैंने का ले जाओ अपना घर मुझे नहीं चाहिए मेरा घर पुरा हिंदुस्तान है मेरा घर पुरा थेलेंगाना है मुझे तुमारे कोई घर की ज़रूरत नहीं है अब मेरा सवाल मेरा सवाल अगर बीजेपी और बी आरेस मिले नहीं है तो आपके चीफ मिनिस्टर के ओपर एक भी केस क्यूं नहीं है आपके चीफ मिनिस्टर के पीछे क्यों नहीं भागरी CPI क्यों नहीं भागरी विजलन्स क्यों नहीं भागरी ने चीप में में इंकम टाक्स डिपार्टमेंट वाले लोग उनके घर के सामने क्यों नहीं कड़े बाई और बैनों क्योंकि ये दो मिले हैं बाई सौधर सौधर में लोग सवा में राजय सवा में बी आरेस के लोग नरेंद्र मोदी की सरकार को मदद करते हैं लोग सब लोग ये आरेसपार्टी संयाँ पारलमेंट सब्लोग बीजयप के लोग आय quedcare के मधद छाव इस्ताव़ अरू और तलंगाना में बीजयपी बी आरेस की से की मधद कर रही है कॉंग्रेज पाटी ने उनकी सारी कि सारी ग्यास निकाल दी ऐस गाड़ी के चारों टायर पंचर हो गये अka के नेता कहते हैं कि हम तलेंगाना में ओबीसी चीफ मिनिस्टर लाएंगे बीजेपी लाए कुछ जबता लो तलेंगाना रास्ट्रा लो ओबीसी मुख्य बत्र जेस्ता नहीं अरे भाई साब दो परसेंट वोट से तलेंगाना में आपकी सरकार नहीं बनने वाली है अगले टूर पे नरेंद्र मोदी जी अमरीका जाएंगे राबये निकलो नरेंद्र मोदी गार अमिर्का गोड़ा तरो वहां पे जाके कहेंगे अमरीका में हम ओबीसी का राष्ट्रपती लाएंगे ना तलेंगाना में इनकी सरकार आ रही है ना अमरीका में सरकार आएगी आप बी आरेस की मदद करना बंद करो और दिल्ली में जाके अपनी तियारी करो क्योंकि जैसे हमने आपका यहां टायर पंचर किया है हम दिल्ली में आपका टायर पंचर करने आ रहे हैं अच्छा एक दूसरी पार्ट तीसरी पार्टी है बीच में अच्छा लोड़ा पार्टी कोड़ा हूंदी महराष्ट्रा त्रिपुरा जहां भी कॉंग्रेस पार्टी बीजेपी से लड़ती है माज्य प्रदेश राजिस्तान इंका इतर रास्ट्रा ले एकड़ाई तो में निकल बहता हूं वहाँ पे M.I.M. पार्टी बीजेपी से पैसा लेकर कैंडिडेट खड़े कर देती है आप देखिए इनका एक वोट नहीं है असाम में इनका कुछ लेना देना नहीं है मगर जहां भी बीजेपी चाहती है वहाँ पे M.I.M. के लोग सलूट मारके कैंडिडेट बठा देते हैं मैं M.I.M. के नेताओं से पूछना चाहता हूं असाम में टिकेट असाम में कैंडिडेट बैठा उतारने के लिए आपको पैसा कहां से आता है महाराश्ट्रा में कैंडिडेट उतारने के लिए आपका पैसा कहां से आता है मैं आपको बताता हूं बीजेपी से आता है हमें पूरे देश में महबबत की दुकान कोलनी है पहले हम यहां तेलंगाना में प्रजाला सरकार लाएंगे और फिर दिल्ली में बीजेपी और नरेंद्र मोदी को वहां चाहता है आप सब दूर दूर से आए शाम का समय है इसके लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद हमारे हमारे कैंडिडेट्स का एक मिनट में परिचा करने आप सब का देल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार